जैहिं दोस्तो स्वागत आप सभी का आपके अपनी यूटूब चैनल एहमत टेक्नलोजी में दोस्तो इस वीडियो में चैप्टर 4 के जो भी इंपूर्टन कोशन है उस पर डिसकस करेंगे तीन चैप्टर के और लेडी मैं करा चुका हूँ अगर आपने वीडियो नहीं देख लीजेगा और डिस्क्रिप्शन बोक्स में लिंक डाल लूगा मैं वहाँ से भी आप जाकर देख सकते हैं ठीक है और दोस्तो हमने एक टेलिगराम गुरूप बनाया है एहमत टेक्नलोजी फोर ओलेवल के नाम से आप जैसे ही टेलिगराम पर जाकर सर्च करेंगे सब से उपर आपको यह गुरूप मिलेगा आप इसको जोइन कर लें यहाँ पर आपको ओलेवल के रिगार्डिंग जो भी नोट्स हैं जो भी पीडियाफ हैं और नोटिफिकेशन वीडियो का आपको सबसे पहले यहाँ पर मिलेगा और जो भी ओलेवल के रिगार्डिंग कोई प्रोप्लम आप मुझे आपर share कर सकते हैं ठीक है तो सभी जाकर group join करें और Instagram पर follow करें चलिए देख लेते हैं अब हमारा पहला question क्या है अपने element के साथ LibreOffice Calc spreadsheet की व्याख्या करें जो spirit sheet होता है अगर यहीं पर बात करें LibreOffice writer की तो उसका एक्सेंसन नेम क्या होता है डोट ओड़ी टी वहता है और बात करें अगर लिबरोफिस इंप्रेज की तो उसका एक्सेंसन नेम डोट ओडी पी होता है यह आपको याद रखना है एक्जाम में किसी का भी एक्सेंसन नेम पूछ सकता है ठीक है इनके एक्सेंसन नेम आपको यादोने चाहिए अब इसके दोस्तों element क्या है वो हम देख लेते हैं सबसे पहला जो है वो है workbook, worksheet, row, column, cell, formula और function यह सभी क्या है इसके element है ठीक है क्या है, element होते हैं, question number दोसरा हमारा है, cell referencing को परिवासित करें, cell referencing के विविन परकारों को उधारन सहीत यहां पर आपको समझाना है, explain करना है, देखिए जब आप cell address को cell के अंदर, excel के किसी function में परियोग करते हैं, तब उस cell address को उस function में का cell reference कहा जाता है, जैसे यह formula आप यहां पर देख सकते हैं, पहला होता है absolute cell reference, इस परकार के cell reference में column name और row number दोनों के पहले dollar sign का use किया जाता है, example के तोर पर आप यहां पर देख सकते हैं, उसके बाद आता है relative cell reference, इस परकार के cell reference में dollar sign का use नहीं किया जाता है, परियोग नहीं किया जाता है, example के तोर पर आप देख सकते हैं bracket c1 colon c10 bracket of ठीक है यह हो गया हमारा relative cell reference तीसरा है दोस्तो missed cell reference इस परकार के cell reference में या तो column या row दोनों में से किसी एक के साथ dollar sign का use किया जाता है example के तोर पर आप यहां पर देख सकते हैं a1 के साथ ही के वलिच का use किया गया है c के साथ यहां पर use नहीं किया गया है ठीक है तीसरा कोशन हमारा है दोस्तो what is array formula? array formula क्या है यह most important question है भई array formula अपने आप में कोई formula नहीं होता array formula किसी अन्या formula के साथ मिलकर उस formula को advance बनाता है यह formula सभी multiple range पर एक साथ काम करता है जिन पर हमें दो या दो से अधिक formulas का परियोग करना पढ़ता है उसी को array formula हम बोलते है question 4 what are chart? chart क्या है भई? chart क्या है? pie chart बनाने की परकिरिया में sunshape में समझाए जो भी pie chart बनाने की परकिरिया है उसको आपको यहां पर explain करना होगा chart, chart क्या है वो देख लीजिए दोस्तो chart क्या है पहले आपको यह समझना होगा chart जो है excel में जो data list के रूप में enter किया जाता है जो भी data list के रूप में enter करते हैं उसे हम chart के रूप में display कर सकते हैं chart के रूप में data impressive, interesting और समझने में आसान होता है इससे data को analysis करना और उसे compare करना आसान होता है पाई chart क्या है यह समझ लेते हैं पाई chart में आपका data गोल आकार में दिखाई देता है इसके अलग-अलग section में आपकी data series दिखाई देती है पाई chart बनाने के लिए उस data को select करेंगे जिसे आप पाई chart के लिए यूज़ करना चाते हैं और फिर toolbar में insert tab को select करेंगे toolbar में जाके insert tab पर आपको click करना होगा ठीक है अब insert tab में chart group में जाकर पाई chart बटन पर click करेंगे और इसके बाद drop down menu में से किसी एक chart जैसे 2D या फिर 3D पर click करेंगे ठीक है यह आपका question number 4 पूरा हुआ question number 5 यह last question है spirit sheet software के function को परिवासित करें और किनी 5 predefined function का वर्णन करें ठीक है यह पाँचवा question है last question है important question है spirit sheet में function जो है bullet in command की तरह होते हैं जो spirit sheet software में पहले से ही उपलब्द होते हैं इसलिए इन्हें predefined function भी कहा जाता है function code का ही एक हिस्सा होता है जिने Excel में spirit sheet application के साथ design किया जाता है इन function का परियोग विविन परकार के mathematical, logical और financial calculation के साथ किया जाता है Excel function को हमेशा parenthesis के साथ परियोग किया जाता है इन parenthesis के बीच में कुछ predefined arguments होते है जो निर्देशों की तरह काम करते है instruction की तरह काम करते है spirit sheet software के 5 predefined function निमने लगीते है पहला होता है sum उसके बाद होता है if ठीक है तीसरा होता है whole cup, whole cup और 5 बाद होता है constant rate ठीक है बाद पाच बाद होता है concatenate यह होगे आपके पाच इसके फंक्षन प्री फंक्षन ठीक है तो यह important question थे आपने याद कर लिया होंगे इस कर इन शूर्ट भी आप ले सकते हैं और बाई सभी बच्चे वीडियो देख रहे हैं लेकिन याड लाइक कोई नहीं कर रहा है उर्त बाद सकते हैं रहा है